नमस्कार दोस्तो, सबी लोग RRB PO की तयारी कर रहे हैं, बहुत सई चल रहा है सब कुछ, लेकिन आप में इसे बहुत बच्चे ऐसे होंगे, जिनको ऐसा लग रहा है कि काश जार इस एक्जाम के लिए थोड़ा और वक्त मिला होता ना, तो इस बार में इस एक्जाम को क्राक कर लेता, बहुत आसानी से, अगर आप RRB PO की तयारी कर रहे हो, टेंशन मत लीजिए, मैं आपको एक ही बात बुलूँगा कि बैंकिंग एक्जाम की सबसे खास बात और सबसे अच्छी बात क्या है ना, एक एक्जाम खतम होगा, दूसरा एक्जाम स्टार्ट हो जाएगा, यानि RRB PO के बाद आपके पस दो अपॉर्चुनिटी और होंगी, IBPS PO और SBIPO, अगर कोई बिगनर बच्चा इस वीडियो को देख रहा है और वो ये जानना चाहता है कि सर, आपका ना कोई फांडेशन बैच कब आएगा, हमें SBIPO की तयारी करनी है, बिल्कुल जीरो से अभी लोगों को कि SBIPO के लिए फांडेशन बैच स्टार्ट होने जा रहा है आठ अगस से, ठीक सुना आपने, चार अगस्त को आप पेपर देखे आएंगे, उसके चार दिन बाद SBIPO के लिए जो फांडेशन बैच है, बिल्कुल नया बैच होगा, लाइफ बैच होगा, और अभी क्या है न, अनकैडमी पे एक ओफर चल रहा है, इसकी लास्ट डेट है बच्वाच, आप इस नंबर पे कॉल करके भी अपना सवाल पूछ सकते हैं, कोई भी इशू आप कॉल कर लिजे का नंबर रिफलेक्ट हो रहा है, गेट सब्सक्रिप्शन पे आप जाओगे ये वो है आपका AVP, तो जाएएगा इसको बाई कर लिजेगा, ये बच्वाच आपका स्टार्ट हो रहा है, 8 अगर से, कोई confusion अगर किसी बच्चे को है, तो वो इस नंबर पे कॉल करके भी पूछ सकता है, ये देखे, तो कॉल करके भी आप पूछ सकते हो, कोई भी इशू है, बच्च के रिगार्डिंग, क्लासेस के रिगार्डिंग, टाइमिंग के रिगार्डिंग, या फिर कुछ भी सवाल हो, आप कमेंट कर देना, तो काफी लोगों की ये क्वरी थी, कि सर, SBIPO, क्लरिकल के लिए फांडेशन बच्च कब आएगा, बहुत जादा लोग यहा और जो भी लोग हैं, जो आपको लगता है कि यार ये मेरा फ्रेंड पूछ रहा था, SBIPO के ने, उसको भी ये वीडियो शेयर कर देना, all the best, take care, bye bye